नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल पांचाल और आप देख रहे हैं हमारा चैनल drrago study. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और घंटी के निशान को दबा देना। महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी यानी कि MDU ने रीअपियर के जो कैंडिडेट्स हैं उन सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट नोटिस जो है जारी करा है। मैंने आपको बताया था कि एक न्यूज़ आई थी अखबार में, उसमें दिखाया था कि जो एग्ज़ाम है आपके जो रीअपियर के छात्र हैं यूजी और पीजी सभी कोर्सेज की यहाँ पर बात चल रही है, तो उसमें बताया गया था कि ऑफलाइन जो है डिस्क्रिप्टिव एग्जाम आपका अब होगा, जो कि पहले आपका जो है एमसीक्यू होना था, यानी कि मोस्ट कॉमन क्वेश्चन, यानी कि आपके जो ऑप्शन टाइप क्वेश्चन जो है वो आने थे। लेकिन अब रीअपियर के जो एग्जाम है उन सभी के लिए ऑफलाइन डिस्क्रिप्टिव मोड में ही आपका एग्जाम होगा। तो अब यहाँ पर देखिए कुछ कैंडिडेट हैं जिनको कि ऑनलाइन की छूट दी जा सकती है, लेकिन उनका एग्जाम जो है वो उनका भी वो डिस्क्रिप्टिव में ही होगा, लेकिन ऑनलाइन देने की उन्हें छूट दी जा सकती है। कौन है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये नोटिस जो आ चुका है वेबसाइट पर, नोटिस आपको देखने को मिल जाएगा। तो या तो फॉरेन के जो स्टूडेंट्स हैं वो इसमें जो है अपना एग्जाम ऑनलाइन दे सकते हैं, या फिर अगर कोई यहीं का छात्र है और वो अभी हाल फिलहाल जो है यहाँ पर नहीं है इंडिया में, इंडिया से बाहर जो वो गया हुआ है, तो वो भी ऑनलाइन जो है एग्ज़ाम दे सकता है, लेकिन उसको भी अपने जो प्रूफ है वो देने पड़ेंगे कि हाँ वो अभी बाहर है। अभी इसके अलावा जो अगर कोई ऐसा छात्र है जो कि कोविड नाइन्टीन से अफेक्ट हुआ हो, जो है कोरोना पॉजिटिव पाया गया हो, तो वो भी अपना एग्ज़ाम ऑनलाइन दे सकता है, लेकिन उसको अपना मेडिकल के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वहाँ पर सबमिट करवाने पड़ेंगे, उसके बाद ही वो जो है जो ऑनलाइन अपना एग्ज़ाम है वो दे सकता है। और ये जो छात्र रहेंगे जिन्हें कि ऑनलाइन का मौका मिल सकता है, जो अभी मैंने बताया है, तो इन्हें 30 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, जो कि ऑफलाइन वालों को जो टाइम दिया जाना है उनका जो है डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होना है, यानी कि बड़े क्वेश्चन उन्होंने लिखने हैं, तो ठीक है, तो उसके अलावा इन्हें जो है 30 मिनट का टाइम दे दिया जाएगा ताकि अपनी वो आंसर शीट जो है उसको अपलोड कर सकें, जो कि उन्हें जिस तरह का जो प्रोसीजर है वो बता दिया जाएगा, तो उन्हें अपलोड करने के लिए 30 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ये नोटिस जो आपका 29 तारीख को आया है, तो ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया हुआ है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये अपडेट आपकी रही है। अब आपका एग्जाम जो है वो एमसीक्यू नहीं होगा। ठीक है, तो अपने ध्यान रख लेना इस चीज़ का, अपने उसी हिसाब से तैयारी अपनी रखें। आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा ऑफलाइन मोड में। तो ये पूरी अपडेट रही। अपडेट पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी के निशान को दबा देना। फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो कर सकते हैं।